दोस्तों Excel के अंदर कोई भी छोटा काम करें या बड़ा काम करें, कोई बिगनर हो या प्रोफेशनल, Excel में किसी भी काम को करते समय Copy Paste की ज़रूरत हमेशा पड़ती है। लेकिन दोस्तों, क्या कभी आपने देखा है Excel के अंदर जब आप किसी भी डाटा को Copy करते हैं, जैसे यहाँ पे मैंने इतने एरिया को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे Copy पे क्लिक किया, तो यहाँ पे जो पेस्ट का ऑप्शन दिया हुआ है इसके नीचे एक एरो बटन है, इस पे क्लिक करने के बाद इसके अंदर पेस्ट करने के कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। जैसे यहाँ पे पेस्ट में यहाँ पे सात ऑप्शन है, पेस्ट वैल्यू में तीन है, अदर पेस्ट में यहाँ पे चार है। टोटल पेस्ट करने के फोर्टीन ऑप्शन दिए हुए हैं। लेकिन ज़्यादातर लोगों को क्या पता होता है, किसी भी कंटेंट को Copy करना है तो सिलेक्ट करेंगे और जहाँ भी कंटेंट आपको पेस्ट करना होगा वहाँ जा करके और यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक कर देंगे तो वो कंटेंट यहाँ पे पेस्ट होकर के आ जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर जब आप किसी भी कंटेंट को Copy करते हैं तो यहाँ पे पेस्ट के नीचे जो एरो का बटन दिया हुआ है इसके अंदर यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं इन सभी के बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि इन सभी का यूज Excel में कैसे करते हैं। तो Excel में अपनी नॉलेज को और भी इम्प्रूव करने के लिए और कंप्यूटर में हमेशा कुछ नया सीखने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और आज का वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Excel में पेस्ट वाले ऑप्शन का यूज करने के लिए सबसे पहले हमें Copy करना है। तो यहाँ पे जो मैंने कंटेंट बना रखा है, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे जितना भी कंटेंट है इसे मुझे Copy करके दूसरी जगह पे यहाँ पे पेस्ट करना है। तो यहाँ पे मैं सभी को सिलेक्ट करके यहाँ से Copy कर लेता हूँ। जहाँ भी इस कंटेंट को पेस्ट करना है वहाँ पे जाके क्लिक करना है। जैसे मैंने एच वाले कॉलम पे क्लिक कर दिया और यहाँ पर ये जो पेस्ट का ऑप्शन दिया हुआ है मैं बाहर भी क्लिक कर सकता हूँ। और यहाँ पे जो पेस्ट का जो एरो बटन है इस पर क्लिक करने के बाद नीचे जो आप यहाँ पे देख रहे हैं पेस्ट, मैं इस पे भी क्लिक कर सकता हूँ। ये हमारा पहला ऑप्शन है जिसके बारे में सभी को पता होता है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पेस्ट पे क्लिक कर दिया तो ये जो हमारा कंटेंट है same as it is copy होकर के यहाँ पर आ गया। पेस्ट क्या होता है ये तो सभी को पता ही है। चलिए मैं आपको नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, Excel के अंदर जब हम कोई काम करते हैं हमें फार्मूले का सबसे ज्यादा यूज करना पड़ता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर नेम वाले कॉलम में फर्स्ट नेम और लास्ट नेम एक साथ टाइप किया हुआ है। यहाँ पे फर्स्ट नेम को अलग करने के लिए मैंने यहाँ पे लगा रखा है फार्मूला और यहाँ पे लास्ट नेम के लिए भी यहाँ पे फार्मूला लगाया हुआ है। तो दोस्तों, अगर किसी कॉलम में अगर हमने फार्मूला लगा रखा है तो उसे हम Copy Paste कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे सकते हैं मैंने यहाँ पे कुछ फर्स्ट नेम और लास्ट नेम टाइप कर दिया एक ही कॉलम के अंदर। मुझे इसमें से फर्स्ट नेम अलग करना है और लास्ट नेम अलग करना है। तो फर्स्ट नेम के लिए यहाँ पे मैंने पहले से फार्मूला अप्लाई किया हुआ है, मैं इस सेल पे क्लिक कर देता हूँ। ऐसे यहाँ पर सभी में फार्मूला अप्लाई किया हुआ है तो सभी को आपको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक सेल पे क्लिक करिए और यहाँ पे Copy पे क्लिक करिए और जहाँ भी आपको फार्मूला चाहिए वहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पेस्ट वाले ऑप्शन में जा करके यहाँ पे दूसरा ऑप्शन दिया हुआ है फार्मूला, बस इस पे क्लिक कर दीजिए तो आपका जो फार्मूला है यहाँ पे Copy होकर के आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ गया। सभी का निकालने के लिए आपको सभी को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल डी प्रेस कर देना है। तो आप यहाँ पे सकते हैं सभी में यही फार्मूला अप्लाई हो गया।
ऐसे दोस्तों मुझे यहाँ पे लास्ट नेम निकालना है तो यहाँ पे मैं लास्ट नेम पे क्लिक करता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे फार्मूला अप्लाई किया हुआ है, मैं इस पर क्लिक करके इसे मैं कर देता हूँ Copy और जहाँ भी चाहिए वहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे जाता हूँ पेस्ट वाले ऑप्शन में, एरो बटन पे क्लिक करके यहाँ पे फार्मूले पे क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे सकते हैं कि लास्ट नेम भी यहाँ पे निकल गया है और यहाँ पे फार्मूला Copy होकर के आ गया। सभी का एक साथ निकालने के लिए सिलेक्ट करना है, कंट्रोल डी प्रेस कर देना है, तो यही फार्मूला सभी में अप्लाई हो गया। ऐसे दोस्तों अगर हमें यहाँ पे पूरा डाटा यहाँ पे Copy करना है फार्मूले के साथ है, तो आप यहाँ पर सभी को सिलेक्ट करिए, यहाँ पे Copy पे क्लिक करिए और जहाँ भी आपको चाहिए वहाँ जा करके, जैसे मुझे यहाँ पे चाहिए मैंने इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ पे पेस्ट में जा करके यहाँ पे फार्मूले पे क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो कंटेंट हमने टाइप किया हुआ है यहाँ पर, ये देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जितना भी कंटेंट हमने यहाँ पे टाइप किया हुआ है सभी Copy होकर के यहाँ पे आ गया और साथ में फार्मूला भी जो मैंने अप्लाई किया हुआ है वो भी यहाँ पे Copy होकर के आ गया। ये देखिए दोस्तों इस वाले सीट के अंदर मैंने यहाँ पे एक सिंपल सा डाटा बना रखा है। यहाँ पे कुछ नेम का कॉलम है, ये प्रोडक्ट है, क्वांटिटी है। यहाँ पर रेट वाले कॉलम में नंबर टाइप करके मैंने यहाँ पे रुपए का सिंबल लगा दिया और यहाँ पे सेल्स अमाउंट के अंदर फार्मूला अप्लाई किया हुआ है। क्वांटिटी और रेट को यहाँ पे मल्टीप्लाई करके सेल्स अमाउंट निकाला हुआ है और यहाँ पर भी रुपए का सिंबल लगा दिया। तो अगर दोस्तों यहाँ पे मैं इन सभी को सिलेक्ट करके यहाँ से Copy करता हूँ और जहाँ भी इस डाटा को मुझे दिखाना है वहाँ जा करके मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ फार्मूले पर, तो देखिए यहाँ पे क्या क्या Copy होकर के आया है। एक तो कंटेंट Copy होकर के आ गया और दूसरा यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे रेट वाले कॉलम के अंदर रुपए का सिंबल भी लगा रखा है नंबर के साथ में, तो ये यहाँ पे Copy होकर के नहीं आया। तो अगर हम किसी नंबर में कोई फॉर्मेटिंग करते हैं तो उसको भी Copy करने के लिए अगला ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है फार्मूला एंड नंबर फॉर्मेटिंग। आपको यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे Copy पे क्लिक करके जहाँ भी आपको नंबर के साथ में अगर रुपए का सिंबल अगर दिया हुआ है उसे भी आपको दिखाना होगा। तो आप यहाँ पर Copy करके यहाँ पे पेस्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे और तीसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है फार्मूला एंड नंबर फॉर्मेटिंग। देखिए इस पे क्लिक करने के बाद सेम कंटेंट यहाँ पे जो टाइप किया हुआ है वो सभी यहाँ पे आ जाएगा, साथ में यहाँ पर रुपए का सिंबल भी आ गया जबकि फार्मूले में नहीं आया था, और यहाँ पर फार्मूला भी अप्लाई किया हुआ है। ये देखिए क्योंकि हमने यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट किया था फार्मूला एंड नंबर फॉर्मेटिंग, जो हम नंबर में फॉर्मेटिंग करते हैं वो भी यहाँ पे साथ में Copy होकर के आ गया। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी है इसे मैं कर देता हूँ क्लियर और यहाँ पर सभी को सिलेक्ट करके, क्योंकि हर बार सिलेक्ट करने के बाद हमें Copy जरूर करना है, तो यहाँ पे मैं Copy कर लेता हूँ। जहाँ भी पेस्ट करना है मैं उस कॉलम पे क्लिक करके और यहाँ पे जाता हूँ पेस्ट वाले ऑप्शन में। यहाँ पे अगला ऑप्शन दिया हुआ है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग, मैं इस पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देखेंगे जितना भी कंटेंट हमने टाइप किया हुआ है वो सभी यहाँ पे Copy होकर के आ गया। साथ में जो हमने यहाँ पे फार्मूला लगा रखा है वो भी यहाँ पे Copy होकर के आ गया और नंबर के साथ है जो हमने फॉर्मेटिंग किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे रुपए का सिंबल है, ये भी यहाँ पर Copy होकर के आ गया। ये काम होता है कीप सोर्स फॉर्मेटिंग का। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैं इन सभी को सिलेक्ट करके और इसे मैं कर देता हूँ क्लियर ऑल। देखिए इसके बाद क्या दिया हुआ है, ये देखिए मैं यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे Copy पे क्लिक करता हूँ और जहाँ भी पेस्ट करना होगा वहाँ जा करके मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया हुआ है नो बॉर्डर। देखिए पेस्ट करने के बाद सब कुछ Copy होगा, लेकिन इस वाले डाटा के अंदर जो मैंने यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई किया हुआ है, जो यहाँ पे बॉर्डर का ऑप्शन होता है, ये Copy नहीं होगा। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर, देखिए यहाँ पे क्लिक किया हुआ है, यहाँ पे जाकर के मैंने यहाँ पर नो बॉर्डर पे क्लिक कर दिया, तो आप यहाँ पे सकते हैं सब कुछ Copy होकर के आया है, लेकिन यहाँ पे बॉर्डर Copy नहीं हुआ। दोस्तों ये छोटी-छोटी चीजें हैं, लेकिन काम करते समय इसकी हमेशा जरूरत पड़ती रहती है, तो आपको इन सभी के बारे में पता होना चाहिए। चलिए इसे भी यहाँ पे कर लेता हूँ मैं क्लियर ऑल। इसके बाद यहाँ पे सभी डाटा को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो मैं यहाँ पे सभी को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे करता हूँ Copy. और अगला ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है कीप सोर्स कॉलम विड्थ। दोस्तों इसका काम ये होता है कि जहाँ पे भी हम डाटा पेस्ट कर रहे हैं, चाहे उस कॉलम की कितनी भी विड्थ ज़्यादा हो। देखिए मैंने यहाँ पे जी का जो कॉलम है, मैंने इसकी विड्थ काफ़ी बड़ा कर दिया। मैं यहाँ पे पेस्ट करूँगा, ये हमारा पहला कॉलम रहेगा, तो पहले कॉलम की विड्थ आप यहाँ पे देख सकते हैं कितना कम है और मैंने यहाँ पे कितना ज़्यादा किया हुआ है। तो अगर यहाँ पर मैं पेस्ट में जा करके यहाँ पर कीप सोर्स कॉलम विड्थ पे क्लिक करता हूँ, तो पेस्ट करने के बाद कॉलम के जो विड्थ है ऑटोमेटिक यहाँ पर ऑटो सेट हो जाएगा। देखिए मैंने कॉलम का विड्थ कितना बड़ा कर दिया था, यहाँ पर ऑटो सेट हो गया। इसे भी कर देता हूँ क्लियर ऑल। फिर दोबारा से इन सभी को सिलेक्ट करके यहाँ से करता हूँ Copy. इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अगला ऑप्शन दिया हुआ है ट्रांसपोज का। ट्रांसपोज में क्या होता है, जैसे यहाँ पे जो भी हमने कॉलम टाइप किया हुआ है ये वर्टिकल में है। अगर हमें इस वाले डाटा को हॉरिजॉन्टल में दिखाना होगा, जैसे यहाँ पे जो हमारा डाटा है ये टॉप टू बॉटम है, ऊपर से नीचे की ओर, तो हॉरिजॉन्टल हमारा होता है लेफ्ट से राइट है। तो यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करके मैंने यहाँ पे Copy पे क्लिक कर दिया है और जहाँ भी हॉरिजॉन्टल में दिखाना है वहाँ पे जा करके यहाँ पे मैं पेस्ट में जाता हूँ और यहाँ पर ट्रांसपोज पे क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे देखेंगे जो हमारा डाटा है ये वर्टिकल से हॉरिजॉन्टल में आ गया। ये देखिए ये है टॉप टू बॉटम और ये है लेफ्ट टू राइट। इसे भी कर देता हूँ मैं क्लियर, सभी को सिलेक्ट कर लिया, क्लियर में गया, यहाँ से कर दिया क्लियर ऑल। अब मैंने यहाँ पे दूसरा सीट लिया हुआ है और इस पे यहाँ पे डाटा चेंज हो गया। इन सभी को सिलेक्ट करके मैं इसे Copy कर लेता हूँ। यहाँ पे Copy पे क्लिक किया और यहाँ पर पेस्ट वाले ऑप्शन में अगला ऑप्शन दिया हुआ है वैल्यू का। दोस्तों वैल्यू का मतलब क्या होता है पहले मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। हम यहाँ पे Excel के अंदर जो भी डाटा बनाते हैं उसमें चाहे हम कितना भी फॉर्मेटिंग कर दें, जो हमने कंटेंट टाइप किया हुआ है सिर्फ उसी को Copy करना होगा। तो हम यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करके यहाँ पे Copy पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी ये कंटेंट हमें चाहिए वहाँ पे जा करके यहाँ पे पेस्ट में जाना है और यहाँ पे वैल्यू पे क्लिक कर देना है। तो क्लिक करने के बाद हमारी जो भी वैल्यू है ये यहाँ पे Copy होकर के आ जाएगी। सिर्फ वैल्यू Copy होगा, जो भी यहाँ पे हमने कलर किया हुआ है ये Copy नहीं होगा, बॉर्डर Copy नहीं होगा, और अगर हमने कोई फार्मूला अप्लाई किया हुआ है वो भी हमारा यहाँ पे Copy नहीं होगा। चलिए इसे यहाँ पे मैं क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे जाकर के क्लियर ऑल पे क्लिक कर दिया।
इसके बाद यहाँ पे मैं सभी को सेलेक्ट करता हूँ दोबारा से और यहाँ पे Copy पे क्लिक करता हूँ। देखिए अगला ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है वैल्यू एंड नंबर फॉर्मेटिंग। दोस्तों इसका काम क्या होता है एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ। नंबर फॉर्मेटिंग का मतलब होता है कि यहाँ पे नंबर में जो भी हम फॉर्मेटिंग करते हैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने सिंबल लगा रखा है और यहाँ पे मैंने कलर भी किया हुआ है, तो मैं यहाँ पे सभी को सिलेक्ट करके अगर मैं यहाँ पे Copy करता हूँ और दूसरी जगह पर यहाँ पे करता हूँ मैं सिर्फ वैल्यू, तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे नंबर तो Copy हुआ है लेकिन यहाँ पर रुपए का जो सिंबल है ये यहाँ पे Copy होकर के नहीं आया। तो अगर हमें वैल्यू के साथ में नंबर फॉर्मेट भी चाहिए तो उसके लिए यहाँ पर सभी को सिलेक्ट करके मैं यहाँ पे सभी को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे Copy पे क्लिक करता हूँ और Paste में जा करके यहाँ पर हम क्लिक करेंगे वैल्यू एंड नंबर फॉर्मेटिंग पर। तो पहले जहाँ पे चाहिए वहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जाकर मैं वैल्यू एंड नंबर फॉर्मेटिंग पे क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं वैल्यू के साथ साथ नंबर के साथ यहाँ पे जो भी फॉर्मेटिंग मैंने किया हुआ है, ये देखिए यहाँ पे जो रुपए का सिंबल लगा रखा है वो भी यहाँ पे Copy होकर के आ गया। इसके बाद दोस्तों अगर हमें, पहले मैं इसे क्लियर कर देता हूँ, अगर यहाँ पे हमें नंबर फॉर्मेट, फिर यहाँ पे जो कलर करेक्शन जो किया हुआ है यानी कि colour format, border, text colour, highlight colour, number format के साथ साथ जो भी यहाँ पे कलर फॉर्मेटिंग किया हुआ है इसे भी अगर Copy करना होगा तो सभी को सिलेक्ट करके यहाँ से करेंगे Copy और जहाँ भी चाहिए उस कॉलम पे क्लिक करके यहाँ पे Paste में जाएंगे, एरो बटन पे क्लिक करेंगे और ये दिया हुआ है value and source formatting. Value तो Copy होगा, साथ साथ जितना भी यहाँ पे फॉर्मेटिंग किया हुआ है वो भी Copy होगा, सिर्फ फार्मूला Copy नहीं होगा। तो मैं यहाँ पे Paste पे क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए यहाँ पे वैल्यू भी Copy हुआ है, नंबर के साथ जो हमने फॉर्मेटिंग अप्लाई किया हुआ है जैसे कि रुपए का सिंबल, ये भी यहाँ पे Copy हो गया और जो हमने कलर फॉर्मेटिंग किया हुआ था वो भी यहाँ पे साथ में Copy होकर के आ गया। इसे भी यहाँ पे कर देता हूँ मैं क्लियर, यहाँ पे सिलेक्ट करके क्लियर में गया और यहाँ से कर दिया मैंने क्लियर ऑल। अगर आपने Excel के अंदर कोई भी ऐसा डाटा बना रखा है जिसके अंदर आपने कंप्लीट फॉर्मेटिंग किया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे आपने हाईलाइट कलर भी लगा दिया, पूरे कंटेंट के अंदर यहाँ पे बॉर्डर भी लगा दिया, या आपने कलर भी अप्लाई कर दिया, तो सिर्फ फॉर्मेटिंग Copy करना होगा। तो आप यहाँ पर सभी को सिलेक्ट करके यहाँ पे Copy पे क्लिक करेंगे और जहाँ भी आपको फॉर्मेटिंग चाहिए सिर्फ फॉर्मेटिंग, जैसे वैल्यू वाले में सिर्फ वैल्यू था तो यहाँ पे फॉर्मेटिंग में सिर्फ फॉर्मेटिंग, तो यहाँ पे मैंने इस वाले कॉलम पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पे Paste में जाकर के नीचे यहाँ पे दिया हुआ है अदर फॉर्मेट का ऑप्शन और इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है फॉर्मेटिंग का। तो इस पे क्लिक करने के बाद सिर्फ फॉर्मेटिंग Copy होगा। फॉर्मेटिंग मतलब जो हमने कलर बॉर्डर जो अप्लाई किया हुआ है सिर्फ वही Copy होगा। चलिए इसे मैं कर देता हूँ क्लियर, यहाँ पे सेलेक्ट करके क्लियर ऑल पे क्लिक कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पे जितना भी डाटा दिया हुआ है मैं सभी को Copy नहीं करूंगा, सिर्फ एक कॉलम को Copy करूंगा। मैंने यहाँ पर रेट का जो कॉलम है इन सभी को सिलेक्ट करके यहाँ से Copy कर लिया और दूसरी जगह पर यहाँ पर क्लिक करके जहाँ मुझे Paste करना है मैं आ गया Paste वाले ऑप्शन में। देखिए अगला ऑप्शन दिया हुआ है Paste लिंक। दोस्तों लिंक का मतलब होता है कि हमने इस वाले कॉलम को Copy करके Paste तो कर दिया दूसरी जगह पर, लेकिन ये कॉलम हमारा इस कॉलम के साथ लिंक है। कैसे है देखिए, यहाँ पे जो पहला रेट है डेढ़ सौ रुपये है और यहाँ भी डेढ़ सौ रुपये है। अगर मैं यहाँ पे दो सौ रुपये करता हूँ। ये देखिए तो यहाँ भी हो गया 200। जैसे यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये है, मैं यहाँ पे पच्चीस सौ की जगह पर करता हूँ चार हज़ार, ठीक है, फोर थाउजेंड कर दिया, इंटर किया तो यहाँ भी हो गया फोर थाउजेंड। इसे हम कहते हैं पेस्ट लिंक। इसे भी कर देता हूँ क्लियर, सभी को सिलेक्ट करके यहाँ पे क्लियर पे गया और यहाँ से कर दिया क्लियर ऑल। इसके बाद अगला ऑप्शन दिया हुआ है पिक्चर का। दोस्तों पिक्चर क्या होता है कि यहाँ पे जो हमने कंटेंट टाइप किया हुआ है हम इसमें कुछ भी एडिट कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, लेकिन जो हमने यहाँ पे काम किया हुआ है इसकी अगर हमें एक फ़ोटो चाहिए, यानी कि फ़ोटो में पेस्ट करना होगा, तो जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पर ये यहाँ पर पांच एरिया सेलेक्ट कर लिया, देखिए हरीश तक मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। इन सभी को सेलेक्ट करके मुझे इसे फ़ोटो में कन्वर्ट करना है, तो मैं यहाँ पे पहले Copy करूँगा और इसके बाद यहाँ पर एरो बटन पे क्लिक करके पेस्ट वाले ऑप्शंस में नीचे यहाँ पे दिया हुआ है पिक्चर का ऑप्शन, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो आप यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे ये फोटो बन करके आ गया है। ये देखिए हम इसके अंदर पिक्चर फॉर्मेटिंग भी कर सकते हैं। देखिए सारा ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं पिक्चर फॉर्मेट करने के। ये देखिए हम Excel में किसी भी कंटेंट को टाइप करके Copy करके एक फोटो में कन्वर्ट भी कर सकते हैं, यानी कि फोटो में पेस्ट कर सकते हैं। मैं इसे कर देता हूँ क्लियर, इस पर क्लिक करके डिलीट की प्रेस कर दिया कीबोर्ड से। इसके बाद दिया हुआ है पिक्चर लिंक। दोस्तों पिक्चर लिंक क्या होता है मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे दोबारा से इतना एरिया सेट कर लिया और यहाँ पे Copy पे क्लिक किया, पेस्ट में जा करके यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ लिंकेड पिक्चर। दोस्तों क्लिक करने के बाद जो भी यहाँ पे हमने कंटेंट सेलेक्ट किया था ये तो फोटो में कन्वर्ट हो गया है। मैं इसे थोड़ा फॉर्मेटिंग करके आपको दिखा देता हूँ, लेकिन इसका फायदा क्या है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर रेट अमाउंट कितना दिया हुआ है 200। तो अगर यहाँ पर मैं 200 की जगह पर जो हमारा मेन कंटेंट है इसमें करता हूँ मैं 400, तो आप यहाँ देखेंगे यहाँ भी हो गया 400। बेशक ये हमारा फोटो में कन्वर्ट हो गया है, लेकिन इस वाले कंटेंट में हमारा चेंज हो जाएगा। जो हमने पेस्ट ऑप्शन सिलेक्ट किया था वो किया था लिंकेड पिक्चर। हमारा कंटेंट पिक्चर में तो कन्वर्ट हो गया है, लेकिन मेन डाटा में अगर हम चेंजिंग करते हैं तो इस वाले पिक्चर में भी चेंजिंग हो जाएगा। जैसे यहाँ पर कीबोर्ड यहाँ पे 5 है, तो यहाँ पे 5 की जगह पर मैं कर देता हूँ यहाँ पे 20, इंटर किया तो आप यहाँ पे सकते हैं कीबोर्ड हमारा यहाँ पर 20 हो गया। तो आशा करता हूँ दोस्तों यहाँ पर Copy करने के बाद पेस्ट वाले ऑप्शन में जितने भी यहाँ पर ऑप्शन दिए हुए हैं ये 14 ऑप्शन आपको समझ में आ गया होगा कि इन सभी का यूज Excel में कैसे करते हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा। मिलते हैं एक नए वीडियो में। थैंक्स.